Hello friends, welcome back to Pihus kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ restaurant style spicy paneer bhurji की रेसिपी। तो चलिए देखते हैं इस रेसिपी को।
स्पाइसी पनीर की भुर्जी, वो भी restaurant स्टाइल हम आसानी से घर पे बना सकते हैं। कुछ दिनों पहले मुझे कमेंट आई थी, छोटे और बड़ों के टिफ़िन के लिए कोई इजी सब्ज़ी शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स, ये पनीर की भुर्जी आप टिफ़िन के लिए इजी मेनू है, आप इसे ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। खाने में उतनी ही टेस्टी जितनी हम पनीर की सब्ज़ी खाते हैं। तो फ्रेंड्स, restaurant जैसा स्पाइसी पनीर की भुर्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पनीर लिया है करीब 200 ग्राम। आपको जितना पनीर भुर्जी बनानी है आप उतना पनीर ले लीजिए और इस पनीर को हाथों की मदद से हमें क्रश करना है। तो इसके छोटे बड़े हिस्सों में मैं इसे क्रश कर रही हूँ। पनीर भुर्जी के लिए हमें कभी भी पनीर को ना तो ग्रीट करना है और ना ही कद्दूकस करना है। इससे क्या होगा, जब पनीर भुर्जी अच्छे से कुक हो जाएगी तो ये काफ़ी ज़्यादा गल जाएगी, तो ये पूरी तरीके से सॉफ्ट हो जाएगा। इसके छोटे-छोटे टुकड़े दिखना चाहिए, इसलिए हमें इसे हाथों से क्रश करना ज़रूरी है। तो इसे मैंने छोटे बड़े हिस्सों में क्रश कर लिया। अब ले लिया है कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच जितना तेल। तेल हल्का सा गर्म हो जाने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच जितना राई, इसी के साथ आधा चम्मच जीरा। इन दोनों को अच्छे से क्रैकल होने देंगे। अब डाल देंगे सात से आठ कटी हुई हरी मिर्च, दो बड़े कटे हुए प्याज। प्याज को अच्छे से सॉफ्ट होने तक हमें भूनना है। पनीर भुर्जी में प्याज का इस्तेमाल हमें थोड़ा ज़्यादा करना है। इसी के साथ एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट को भी प्याज के साथ भून लेंगे। अब मैं इसमें मिला रही हूँ एक चम्मच बेसन। बेसन को प्याज के साथ हमें अच्छे से भूनना है। इससे क्या होगा, इसकी बाइंडिंग और इसका फ्लेवर पनीर भुर्जी में बहुत ही बढ़िया आएगा, जैसे restaurant में किया जाता है। सात से आठ करी लीव्स और अब मैं इसमें मिला रही हूँ एक बड़ा कटा टमाटर। चाहे तो टमाटर को आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन पनीर भुर्जी में टमाटर डलता ही है तो आप ज़रूर डालें। प्याज के साथ टमाटर को हमें मिक्स करना है और इसे अच्छे से कुक होने तक वेट करना है। तो इसके लिए मैं इसमें डाल रही हूँ नमक और कस्तूरी मेथी। इसे कर लेते हैं मिक्स और वापस इसे लीड से कवर करके दो मिनट के लिए पका लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। दो मिनट के बाद ऑयल सेपरेट होना शुरू हो चुका है, यानी कि हमारे टमाटर और प्याज कुक हो चुके हैं। अब डाल दिया है एक चम्मच जितना मिर्ची पाउडर, एक चम्मच जितना धनिया पाउडर, आधा चम्मच जितना जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर और गरम मसाला। इन सभी मसालों को टमाटर और प्याज के साथ हमें कुक करना है मीडियम फ्लेम पर। तो इसे लगातार चलाते जाएंगे। जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा, गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो करेंगे और इसे कवर करके दो मिनट के लिए वापस पका लेंगे।
दो मिनट के बाद फिर से लीड हटाकर चेक कर लेते हैं। ऑयल पूरी तरह से सेपरेट हो चुका है और हमारा सभी मसाला अच्छे से कुक हो चुका है। तो इसे एक दो मिनट के लिए चला लेंगे और इसमें डाल देंगे हाथों से क्रश किया हुआ पनीर। आप चाहे तो इसमें पनीर के दो तीन टुकड़े और डाल सकते हैं। मसालों के साथ पनीर को अच्छे से मिक्स करना है। इस स्टेज पर गैस का फ्लेम हमें मीडियम टू हाई बिल्कुल भी नहीं रखना है, लो फ्लेम पर इसे मिक्स करेंगे। इससे क्या होगा, अगर हम हाई या फिर मीडियम फ्लेम पर पनीर को पकाएंगे तो पूरी तरह से गल जाएगा। अब डाल देते हैं हरा धनिया। धनिया डालने के बाद हम इसे वापस मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हमें याद रखना है, बिल्कुल लो फ्लेम पर ही इसे मिक्स करना है। इसे बहुत ज़्यादा मिक्स नहीं करना है, नहीं तो पूरी तरीके से गल जाएगा। तो लीजिए, स्पाइसी मसालेदार restaurant स्टाइल बहुत ही सिंपल तरीके से पनीर की भुर्जी तैयार है। टिफ़िन के लिए इजी मेनू और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। मैं आपको मिलती हूँ फिर से एक नए रेसिपी के साथ। तब तक thanks for watching, bye bye.